Welcome back to my YouTube channel guys. जनवरी में बहुत सारे अच्छे फ्लैगशिप लेवल के फ़ोन्स आने वाले। हमारे पास भी बहुत ही अच्छे दो फ़ोन्स आए, Oppo Reno eleven Pro और Oppo Reno eleven. तो इसका डिटेल में हम review करने वाले और मैं आपको बताने वाला दोनों फ़ोन्स कैसे हैं। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस बहुत ही पहले तो बोलना चाहूँगा लुक में दोनों बहुत ही अच्छे हैं, आप देख सकते हो। बहुत ही दोनों में डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाती है। और जो इलेवन Pro में आती है आप देख सकते हो पीछे टेक्सचर डिज़ाइन आती है। तो ये ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में ट्रेंड रहने वाला ऐसी डिज़ाइंस का, बहुत ही अच्छी डिज़ाइन लग रही है। और इसमें भी आपको टेक्सचर डिज़ाइन मिल जाती है Oppo Reno eleven में भी। बहुत ही अच्छे दोनों फ़ोन्स लग रहे हैं और इन हैंड फील तो दोनों का बहुत ही कंफर्टेबल है। पोर्ट्स और बटन्स की बात करें तो आपको right side power unlock button, उसके ऊपर वॉल्यूम रॉकर, ऊपर I R blaster भी मिल जाता है, नॉइस कैंसलेशन माइक्रोफोन। नीचे की साइड आपको एक U S B port, SIM card tray और स्पीकर ग्रिल मिल जाती है। और इसमें dual nano SIM card type आते हैं। गाइस जो हर बार की रेनो सीरीज़ होती है वो उसके डिस्प्ले, कैमरा, लुक्स, परफॉर्मेंस के लिए जानी जाती है। तो जो टेन प्रो आया था उससे सब इसमें अपग्रेड है डिस्प्ले के अलावा। इसमें हम डिस्प्ले की बात करें तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट सेवन इंचज़ की F H D plus one twenty hertz AMOLED display मिल जाएगी और इसमें टेन बिट्स का एच डी आर टेन का भी सपोर्ट आ जाता है। तो डिस्प्ले बहुत ही अच्छी है, देख सकते हो। और इसमें बेजल्स की बात करें तो बेजल्स ना के बराबर ही है। चिन तो बहुत ही पतला है और साइड में तो आपको कर्व डिस्प्ले मिल जाती है, साइड के बेजल्स है ही नहीं। दोनों में गाइज आपको पीक ब्राइटनेस नाइन फिफ्टी nits की मिल जाएगी, तो वो भी आप सनलाइट में यूज़ करने वाले हो फ़ोन तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली। ऑल ओवर डिस्प्ले एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा है। आपको अगर मल्टीमीडिया आप जब भी इसमें कंज्यूम करने वाले हो तो बहुत ही अच्छा आपको एक्सपीरियंस मिलने वाले है वीडियो व्यूइंग के मामले में। इसमें बैटरी की बात करें तो इसमें आपको four thousand six hundred M H की बैटरी मिल जाती है एटी what के फास्ट चार्जिंग के सपोर्ट के साथ। और सरप्राइजिंगली आपको इलेवन में है उसमें आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिल जाती है, इससे बड़ी बैटरी आती है और उसमें भी आपको सेम एटी वॉट्स का ही चार्जिंग मिल जाता है। दोनों में ट्राई नहीं की है मैंने बैटरी कितनी चलती है, लेकिन आपको इलेवन में बड़ी मिल जाती है इलेवन प्रो से भी। गाइस हम दोनों में कैमरा की बात करें, दोनों में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिल जाता है और आपको दोनों में फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन और थर्टी टू मेगापिक्सल का टेलीफोटो, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिल जाता है। सोनी के दोनों में सेंसर्स आते हैं और जो फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन दोनों में सेंसर है वही डिफरेंट सेंसर है, बाकी के तो दोनों सेम ही आपको इसमें सेंसर देखने को मिल जाएंगे। तो फोटो क्वालिटी की मैं बात करूँ तो पोर्ट्रेट में आपको बहुत ही अच्छे फ़ोटोज़ देगा ये, मैं जितना भी ट्राई किया आपको कुछ कैमरा सैम्पल्स भी दिखाऊंगा बाद में। ऑल ओवर डे लाइट में भी बहुत ही अच्छे दोनों से फ़ोटोज़ आते हैं। पोर्ट्रेट में तो बहुत ही अच्छा काम किया है दोनों ने, बहुत ही अच्छे पोर्ट्रेट्स निकलते हैं। और फीचर्स भी आपको कैमरा के ऐप में बहुत सारे मिल जाएंगे, वो भी आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली। आपको बोलूँगा आगे की साइड जो मिलता है वो दोनों में थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है और आगे भी फोर के रिकॉर्डिंग आपको सपोर्टेड है दोनों।
गाइस इसमें हम परफॉर्मेंस की बात करें तो इलेवन प्रो है, उसमें आपको Dimensity eight thousand two hundred मिल जाता है, बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है। इसके अंतुतु स्कोर की बात नाइन लाख एटी थाउजेंड के ऊपर आता है अंतुतु स्कोर। जो इलेवन टेन प्रो आया था उसमें फाइव लाख समथिंग आता था अंतुतु स्कोर, तो उससे आप ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट डबल परफॉर्मेंस इसमें आपको मिलेगा। Gaming high to high settings में कर पाओगे, तो बहुत ही ऑल ओवर परफॉर्मेंस के मामले में भी फ़ोन अच्छा है। लेकिन जो फ़ोन्स मेनली जाना जाता है वो उसके लुक्स, कैमरा और डिस्प्ले के लिए। और जो इलेवन है उसमें आपको Dimensity seven zero two zero मिलता है, तो ये मैं बोलूँगा एवरेज परफॉर्म करते हैं, आप गेम्स खेल पाओगे, डेली यूज़ कर पाओगे, लेकिन ये मेनली परफॉर्मेंस के लिए फ़ोन नहीं है। इसमें ओ एस की बात करें तो इसमें कलर ओ एस फोर्टीन और एंड्रॉयड फोर्टीन मिल जाते हैं, कुछ प्री इंस्टॉल ऐप मिल जाते हैं, आप इजीली उसको अनइंस्टॉल कर पाओगे और आप बहुत सारे कस्टमाइजेशन भी कर पाओगे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में, वो भी बहुत ही अच्छी बात है। और पहले से कलर ओ एस बहुत ही अच्छा हो चुका है। इसमें मेजर अपडेट आपको थ्री इयर्स के मिल जाएंगे और सिक्योरिटी अपडेट्स फोर इयर्स तक, तो फ़ोन आप easily four to five years तक यूज़ कर पाओगे, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। जो इसमें एक बुरी बात बोलूँगा, इसमें I P rating आपको नहीं मिलती आई दोनों फ़ोन्स में।
बोलूँगा इसमें I P रेटिंग आपको नहीं मिलती आई दोनों फ़ोन्स में।
इसमें हम कनेक्टिविटी की बात करें तो फाइव जी आ जाते हैं, ड्यूअल फोर जी वोल्टी का सपोर्ट है, वाईफाई सिक्स है और ब्लूटूथ फाइव पॉइंट फोर आ जाता है। दोनों में सेम ही है, आपको कनेक्टिविटी में कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। एन एफ सी भी आ जाता है और सब कुछ आ जाता है। सेंसर्स की बात करें सारे सेंसर्स मिल जाते हैं, फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है, फेस अनलॉक है और दोनों बहुत ही अच्छे से काम करते हैं। और इसमें आपको RAM type L P D D R five X मिल जाती है और storage type U F S three point one. और इसमें एक ही वेरिएंट दोनों में आता है, ट्वेल्व जी बी रैम और two fifty six G B storage. ये जब भी मैं unboxing कर रहा हूँ तो फ़ोन लॉन्च नहीं हुआ, इसलिए मुझे इसकी प्राइस नहीं पता है दोनों की। लेकिन जो इलेवन है वो थर्टी टू थर्टी फाइव के अराउंड आएगा और जो इलेवन प्रो है वो thirty five to forty thousand के अराउंड आना चाहिए। गाइज ऑल ओवरऑल दोनों फ़ोन बहुत ही अच्छे हैं। आप लुक्स के लिए फ़ोन देख रहे हो, कैमरा के लिए देख रहे हो, डिस्प्ले के लिए देख रहे हो, दोनों फ़ोन्स बहुत ही अच्छे। आपको परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा चाहिए तो आप इलेवन प्रो ले सकते हो। बाकी आप इलेवन भी लोगे तो भी आपको कैमरा सेटअप सेम मिलने वाला है, डिस्प्ले सेम है, बैटरी तो इलेवन प्रो से भी इसमें आपको ज़्यादा मिल जाती है, तो वो कोई दिक्कत नहीं है। जो एक I P rating दोनों में मिसिंग है। और इसमें आपको प्लास्टिक बॉडी मिलती है और आपको इलेवन प्रो में ग्लास बॉडी मिल जाती है, वही थोड़ा सा डिफरेंस है। ऑल ओवरऑल दोनों फ़ोन बहुत ही अच्छे लगे मुझे प्राइस सेगमेंट के लिए। गाइज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबाना मिस मत करना और आपको oppo फैंस के साथ यह वीडियो शेयर भी कर दीजिए।